नमस्ते, मैं हूं sachin goyal और आपका स्वागत करता हूं jaipurthepinkcity channel पर। अगर आपको घुटनों के दर्द की समस्या सता रही है तो उसके लिए आज मैं एक जबरदस्त कारगर नुस्खा बता रहा हूं, जिससे आपके घुटनों का दर्द भी ठीक हो जाएगा और अगर घुटनों में ग्रीस खत्म हो गई है तो वो भी फिर से बन जाएगी। तो उसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, जो सौंफ होती है वो लेनी है। सौंफ दो तीन तरह की आती है। एक हरी सौंफ आती है जो बिल्कुल बारीक और मीठी होती है, दूसरी मोटी वाली सौंफ आती है जो सब्जी और अचार बनाने में काम में लेते हैं। तो आपको क्या करना है कि मोटी वाली सौंफ जो आती है वो ले लेनी है। इसके साथ में हम दूसरी चीज लेंगे जीरा। ये सभी के घरों में बिल्कुल आसानी से मिल जाता है। सब्जी में हम रोजाना इसका इस्तेमाल करते हैं। सब्जियों में जो मसाले हम इस्तेमाल करते हैं वो सिर्फ सब्जी का टेस्ट बनाने के लिए ही अच्छे नहीं होते, बल्कि ayurveda के अनुसार इनको खास तरीके से इस्तेमाल किया जाए तो ये हमारी हेल्थ के लिए बहुत सारे फायदे भी देते हैं। तो बस यहाँ पर जो हमारे किचन में मौजूद है इसी जीरे का इस्तेमाल हमें कर लेना है। इन चीज़ों को कितना लेना है, कैसे लेना है, ये सब जानकारी अभी नुस्खा बनाते टाइम आती जाएगी। तो अब देखते हैं घुटनों में दर्द के लिए और जोड़ों में दर्द के लिए इस नुस्खे को बनाने के लिए क्या करना है। यहाँ पे आपको एक बर्तन ले लेना है। आप चाय वाला जो पतीला होता है वो ले सकते हो। फिर आप इसमें एक गिलास भरकर पानी डालिए। नाप से डालना चाहें तो करीब 200 से 250 मिलीलीटर पानी होना चाहिए। ये नुस्खा बनाने के लिए बस इतना ही पानी काफ़ी है। इसके बाद आपको क्या करना है, पानी लेने के बाद में घर में जो खाना खाने वाली चम्मच होती है वो चम्मच ले लेनी है और फिर ये आधा चम्मच भरकर आपको लेना है साबुत जीरा। सिर्फ आधा चम्मच भरकर लेना है। एक बार के लिए इस नुस्खे में बस इतना जीरा बहुत है। जानबूझकर आप कोई भी चीज़ ज़रूरत से ज़्यादा नहीं लें, क्योंकि कोई भी अच्छी चीज़ अगर आप ज़रूरत से ज़्यादा मात्रा में खाते हैं तो वो आपको फ़ायदा देने की जगह नुकसान दे सकती है, इसलिए आप ध्यान रखें। पानी में आधा चम्मच जीरा डालने के बाद अब आपको क्या करना है, अब आपको आधा चम्मच सौंफ भी इस पानी में डाल लेनी है। सौंफ के अंदर कैल्शियम, आयरन, मैग्नीशियम, पोटेशियम और विटामिन सी की जो मात्रा होती है बहुत अधिक होती है। यही कारण है कि मोटी वाली सौंफ आपकी हड्डियों का दर्द, जोड़ों का दर्द, घुटनों का दर्द और बॉडी के लिए यानी स्किन के लिए, बालों के लिए, आंखों के लिए बेहद ही फायदा देती है। इसलिए घुटनों के दर्द के इस नुस्खे में ये आधा चम्मच सौंफ आपको ज़रूर डालनी है। ये चीज़ें डालने के बाद में अब आप इसको करीब पाँच मिनट के लिए धीमी आंच पर उबालिए। बहुत देर तक आपको इसे नहीं उबालना है। लगभग पाँच मिनट के लिए धीमी धीमी आंच पर उबलते रहने से जीरे और सौंफ के सारे गुण इसी पानी में आ जाएंगे। तो ये इस तरह से सौंफ जीरे का काढ़ा तैयार हो जाएगा, या यूं कहिए कि ये सौंफ जीरे की चाय तैयार हो जाएगी। पाँच मिनट उबालने के बाद अब आप गैस की फ्लेम बंद कर दीजिए और इसको अपने आप ठंडा होने दीजिए। आपने एक गिलास पानी लिया था तो अब ये काढ़ा बनने के बाद एक गिलास से थोड़ा कम रह जाएगा। इसका कलर हरा पीला सा हो जाएगा और इसमें से बहुत अच्छी खुशबू आपको आने लगेगी।
इससे भी आपको अंदाजा हो जाएगा कि अब ये काढ़ा बनकर तैयार है। तो इसे हमने ठंडा होने के लिए छोड़ दिया है। ठंडा होने के बाद अब आप इसे छान लीजिए। इससे सौंफ और जीरा इस काढ़े में से निकल जाएगा। अब आप इस काढ़े को धीरे धीरे सिप करते हुए पूरा पी लीजिए। ये काढ़ा आप अपनी सुविधा के हिसाब से दिन में कभी भी पी सकते हैं। रात को नहीं पीना है, दिन में ही पीना बेस्ट है। सौंफ और जीरा पेट की गर्मी को कम करते हैं और रात में कुदरती तौर पर भी पेट की गर्मी कम हो जाती है। तो अगर रात को पीकर सोएंगे तो आपको पेट में मंदाग्नि की प्रॉब्लम हो सकती है, जिसकी वजह से भूख लगना कम हो सकता है। इसलिए सौंफ जीरे के इस काढ़े को दिन में ही पीना है। कितने दिन पीना है इसको आप जितने दिन तक चाहें उतने दिन तक डेली पी सकते हैं। बिल्कुल सिंपल काढ़ा है, इसमें कोई गर्म चीज़ नहीं है, बल्कि हर तरह से शरीर को फायदा देने वाली चीज़ें ही इसमें हैं। ये काढ़ा आपके घुटनों का दर्द तो ठीक करेगा ही, साथ ही साथ पेट को भी ठीक रखेगा, कब्ज और बवासीर नहीं होने देगा, पेट में गैस नहीं होने देगा, आपका वजन कम करेगा। इसलिए ये काढ़ा बनाकर डेली पिएं। कुछ ही दिनों में आपके घुटनों में दर्द की प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी, घुटनों में नई जान आ जाएगी, शरीर के सभी जोड़ों के दर्द ठीक हो जाएंगे, आपको फिर से लाइफ का मजा आने लगेगा। तो ये था हमारा आज का घुटनों के दर्द के इलाज के लिए बेहद ही रामबाण घरेलू नुस्खा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिए। आपसे अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी। मेरे ऐसे ही videos jaipurthepinkcity channel पर देखते रहिए।